हेलो गाईज, गैस आप सर्वी लोग, मेरा नाम है सॉनिक और मेरी पूरी की पूरी फैमिली अटक चुकी है इस ट्रक के उपर और ये ट्रक ऐसे सैटो रखाएगी, ये ट्रक हरी गंटे में ये ट्रक नीचे होता रहेगा और ये पानी में जाके डूब जाएगा तो इसलिए मुझे अपनी फैमिली को डूबने से बचाना है और उसके लिए मुझे इस ट्रक तक जंप करना पड़ेगा और उन्हें बचाना पड़ेगा पर अभी मैं बहुत ही जादा कमजोर सौनिक हूँ तो मैं छोटा सा जंप भी नहीं कर सकता यह देखो अगर मैं जंप करूँगा तो मैं इधर ही गिर जाऊँगा तो अगर मैंने यह से जंप किया तो मैं पानी में गिर जाऊँगा मुझे पानी में नहीं गिरना मुझे अपनी फैमिली को बचाना है तो कैजर उसके लिए हमें चाहिए आरन मैन आज के दिन मैं जितने भी Iron Man को टच करूँगा उतना जादा मैं अपग्रेड होँगा और मेरा जम्प पढ़ेगा तो मुझे बहुत सारे Iron Man को टच करना है ताकि मैं अपनी फैमिली को बचा सकूँ अरे Sonic बेटा हमें बचा लो Sonic अगर तुमने बचा लिया तो मैं तुमसे शादी करूँगी हो मैं बचाओ मुझे इनको जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा उससे पहले कि ट्रक पानी में चैली जाए पर Iron Man का मिलेगा अगर Iron Man नहीं मिलेगा तो मेरा जम्प नहीं बढ़ेगा एक सिकिंड ये का चल रहे हैं आपर हाच मंदी है कल टूजड़े है पर सोवेरस दे है उसके बाद ठस्टे फ्राइड़ सजड़े संड़े और फिर फिर से मंदी है फिर टूजड़े है औरे कैसर ये तो Iron Man है चलो फड़ा अपर से इसको टेच कर लेते हैं कैसर आरंड मैं को टेच करने के बाद अभी आप देख सकते हूं मैं दूसरे सॉनिक में अफग्रिड हो चुका हूं चलो देखते हैं क्या मैं अपनी फैमिली को इस सॉनिक से जुम करकर बढ़ा सकता हूं आ रहा हूं मैं तुम सब को बचाने और ये क्या मैं तो पानी में गिर गया ये जुम तो बहुत ही जादा चोटा था इस सॉनिक से हमारी बोड़ी में जादा कुछ फ़राक नी बढ़ा है मुझे और भी आरंड मैं डूडने पड़ेंगे ताकि मन को टेच करके एक बहुत ही खदरनाक सॉनिक मन सकूँ और एक बड़ा जंप कर सकूँ चलो फड़ावट से आरन मैं डूनते हैं आरन मैं रुख जा मैं तुझे टच करके रहूंगा ये तो कब से भागे जा रहा है रुख जा रुख जा रुख जा मेरे पैर बहुत ही जादा छोटे हैं इसलिए मैं इसको पकड़नी पारा पर आरन मैं म उतनी जादा मेरी स्पीड बड़ेगी और मैं इसको पकड़ पाऊंगा रुख जा आरन मैं चल्दी चल्दी लाइक कर तो मैं आरन मैं तक पहुचने वाला हूं रुख जा मेरे बात सुनो तुम मेरे बहुत देर से पीछे पड़े हूं तुम मुझे टच करना चाहते हूं तब ही तुम्हारी पाऊर बड़ेगी मैं कुशी-कुशी तुमको टच करने दूगा पर तुम्हें मुझे इस बोलिंग चैनलेज में हराना पड़ेगा जो भी इस बोल को पहक के सबसे जादा पिंस किराएगा वो जीतेगा अगर मैं जीता तो तुम यहां से चले जाओग जिसने सबसे जादा बोलिंग पिंस किराई वो चीच चाहेगा क्या तुम तयार हो मैं परिकुल तयार हूँ चलो शुरू करते हैं चलो सबसे पहले मेरी पारी इस बॉल को ठाएंगे पिंस पर निशाना लगा के फैक देंगे यह लो औरे यह क्या इसने तो सारी के सारी पि कर दिया मुझे भी इसको करना पड़ेगा तो काईजर फुड़ा उपट से कमेंट कर दो पूलिंग ताकि मैं चल्दी से इस बॉल को पिलको ठेंग से स्कोर कर पाऊ थ्री टू वान के ले और क्या ही शॉट मारा है हमने और यह क्या अरे यह दो पिन कैसे बच गई हाँ पाता हूं सारी की सारी बॉल्स गिरी औरे यह क्या वापिस यह सारी बॉल गिरा तेसे बॉल्स जूकी है और भी एंक एन्य दुटा… तो अभी तिक अभी तक आप्ने वीडियो को लाइक कर दो लाइक और सुम्सेब करने sonosquart और यह कई तो सारे के सारी केreiben और वहीज़ा दी यह तो पहुत ही जाधा खण्फाननाक था म मैंने सारी का है काईसर आपके गुड़ लग के वह से मैंने सारी पिंज रदी अब बस एक और बार तो अभी तक आपने लाइक और सबस्लैब नी किया तो यह आखरी मोका है जल्दी जल्दी लाइक और सबस्लैब कर दो क्योंकि हमारी आखरी बारी मची जरिफ बच्ची पिछली पार तो तेरा गल्दी सो गया इस पार देख मैं क्या करता हूँ यह ले और यह क्या इस ते दो बाली पार प्रेंग दी यह कैसे हो सकता है यह कैसे हो सकता है अरे कैसे मैंसे को ते नी पता हो अब यह हो चुका है इस ते दो पूरगा पूरा ही मिस कर डाला औरे कैजर ये गेम तो हमारे बहुत ही जादा एसी हो चुका है, बस मुझे तीन या चाहिए बॉले उड़ानी है, और फिर मैं जीट जाओंगा, तुम भी मिस्ट कर दोगे, देख ले न, अरे ऐसे कैसे मिस्ट करूँगा मैं, चलो, फड़ा फड़ से लगाते हैं निशाना, 3, 2, 1, GO! और कैजर ये लग गया, और ये सारी के सारी पिंसम ने उड़ा दी, ये कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, तुम मेरे से कैसे जीत गए, आइरन मैन, तुने बोला ता, अगर मैंने तुझे हरा दिया, तो मैं तुझे टेच कर सकता हूँ, तो फड़ा पड़ से टेच करते हैं, और हो जाते हैं, अपग्रेड, और कैसे आप देख से तो हम एक और अपग्रेड हो चुके, पर मुझे लग रहा है, मैं ज्यादा मोटा हो चुका हूँ, और आप मैं खूद कैसे पाऊंगा, रुख जाओ, ट्राइ करते हैं, वो, ये क्या, इतना बड़ा ज बचालो, ये गाडी बाने के बहुत पास बहुत चुकी है, और कैसे अरी गाडी तो सहीं में बहुत ही जादा पास बहुत चुकी है, रुख जाओ, अभी मैं जम करने वाला हूँ, तुम सब का में बचालूँ गा, या, ये ले, रहे, ये क्या ऑप दरी किल गया, रुच य प्रप्रश्च करते इस बार्टो मैं आई जाओंगा यार यह क्या अभी मैं उधर तक नहीं पहुच परा बहुत ही जादा क्लोस पुछ पूच गया हूं पर पूरा उधर तक नहीं पहुच परा मुझे अपने आपको और भी अपगेड़ करना पड़ेगा ताकि मैं सीधा व सौनिक मेरी बात सुनो यहां परे बहुत सारे बच्चे अलग-अलग एविंजर्स के अलग-अलग बच्चे इन में से आईरन मैन की बच्चे अगर तुम्हें आईरन मैन को टेच करना है तो तुम उसके बच्चे को टेच करके अपनी पावर्स बढ़ा सकते हूं पर तुम मारे पास सरिफ 30 सेकंड है क्या तुम तयार हो मैं बिल्कुल तयार हूँ मैं उस बच्चे को डूंड के रहूंगा आरन मैन की पच्चों का मुझे डूंड ना पड़ेगा तो चलो फिर शुरू करते हैं 3 2 1 डाइमर होता है स्टार्ट चलो चलो फड़ा बढ़ते देखते यह यहाँ पर फ्लेश का बच्चा है इसको मारते है यह थार का है यह थार का है यह फ्लेश डॉक्टर स्ट्रेंज 20 सेकंड अरे यह क्या चल्दी से मारते है चोटा बीम मारेंगे और यह रहा आरन मैन का एक सेकंड एक और आरन मैन हाँ यहाँ पर आरन मैन के बहुत सारे बच् बच्छे को मार दिया सब्सक्राइब कर दिया सर्फ तीन आर्न मैं बच्छे बहुत बढ़ या सिर्फ पात सेकंड बचे तया में तुम्ने अपना काम कर दिया अब इन तीनों में किसे असली Iron Man का बच्चा कौन है वो बता करो अरे अब मुझे कैसे पता चलेगा कौन है असली Iron Man का बच्चा रुख जाओ मेरे पास एक सवाल है तुम मुझे बताओ Iron Man का असली नाम क्या है मुझे पताए मुझे पताए मुझे पताए रुक जाओ सबसे पहले तुम बताओ मेले पापा का नाम है पीटर कुमार ओके पीटर कुमार तुम बताओ मेले पापा का नाम है तोनी स्टार ओके अब तुम बताओ मेरे पापा का नाम है मिस्टर तोनी स्टार चलो हमें तीनों में से ये तो पता चुका है कि एक नकली बेबी आरन मैन कौन है और वो है ये निकल यहां से अब सिर्फ ये दो जने बचे इन से मुझे कुछ ऐसा सवाल पूछना पड़ेगा जो सरिफ आरन मैन की बच्चे को बताओ हाँ मुझे बता है तो आकरी सवाल जो भी इसका अंसर देगा मतलब वो असली आरन मैन का बेबी है तो मुझे बताओ आरन मैन दिन के कितने बर्गर खाता है एक दिन में कितने बर्गर तुम बताओ अले मेले पापा तो एक नित में पूरे 15 बर्गर का थे अले मेले पापा तो भी दाइट पे इतली वो तरे पता बंदल था थे ओके तो काईजन मुझे पता चल चुका है कौन है असली बेबी आरन मैन हमारे आरन मैन को कुछ भी हो जाए वो बर्गर खाना नहीं चोड़ सकता वो डाइट पर होने के बाद भी 50 बर्गर खाएगा मतलब तुम हो नकली बेबी आरन मैन निकल जाओ यहां से और यह ना हमारा असली बेबी आरन मैन जिसको टेच करने के बाद हम होने वाले है अपग्रेड 3,2,1 और काईसर अभी अब देख सकतो हम अब ग्रिड़ हो चुके एक और खतरनाक सॉनिक में इस आरन मैन को टेच करने के बाद चलो अब देखते हमाई जंप और भी जादा बड़ी हो चुकी है यह तो बहुत ही जाला खतरनाक है हम इस पोल के उपर से भी खूत पारें काईसर मुझे लगता है अब मैं अपनी फैमिली को आराम से बचा लूँगा चलो फड़ा पर उनको बचाते तो काईसर अभी हम वापिस सा चुके है और यह क्या यह ट्रक तो बिलकुल पानी के पास पहुच गई है अरे बेटा हमें नहीं लगता तुम हमें बचा पाओगे अरे आप टेंक्शन मतलो मैं आ चुका हूँ आपको बचाने अब इतना ख़दरनाक जम करूँगा किसी ना उस ट्रक पर लेंड करूँगा अ गया मैं यह क्या सदान है ऐस सकता है यह ट्रक तो बहुत ही दूर है तो पहुंच नहीं पाला वापसे जम करेंगे लेट्स गो इस पार तो नहीं पुछ पाया और कैसल मैं ने सुच़ए तक कि मैं अपनी बुरी मुझा ही लूँगा पर यह तो अभी भी बहुत ही मुझे नहीं लगता हम बच पाएंगे आधा ट्रक पानी में जा चुका है पसाधा और बागिये सोनिक भाई बाई बाई नहीं तुम टेंशन मतलो मैं तुम सब को बचा के रहूंगा काईसर मेरे पास जादा टाइम नहीं बचा तो इसलिए मैं जाके दो पार और करना पड़ेगा तो कहसे अगर आप चाहते हैं अपग्रेड और सॉनिक मेरी बात सुनों तुम दोनों को चाहिए पावर्स और वो मिलेगी मुझे टेच करने से तुम मुझे टेच करना चाहते हो तो तो तुम्हें यह पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट करना पड़ेग मैं फिनिशिंग लाइन पर तुम्हारा वेट करता हूँ जो भी मेरे पैस पहुंचेगा उसको मिलेगी खतरनाक पावर्स और जो नहीं पहुंच पाएगा वो जाएगा नाली में तो चल्दी चल्दी फिनिशिंग लाइन पर आजाओ मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ ये चैलेंज तो डेड़ पूली जीतेगा सौनिक के बच्चे तू अपने घड़ चले जा क्योंकि बच्चे पेंते कच्छे चुप चाप जागे कच्छा पें अब ये डेड़ पूल का बच्चा तो बहुत ही जाला बोल रहा है चलो काईजर देखते हैं ये डैटपूल क्या करने वाला है और इसकी गाड़ी यहाँ पर अभी से 80-80 होने लग गई है इस चैलेंज को मैं जीतूंगा और आरण मैन की सारी की सारी पावर्ड भी हा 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 आरण मैन आ रहा हुँ मैं तो कैसा डैटपूल के बच्च दो बहुत अच्छी इड़ कारी चला रहा है पर अगर आप चाहते हो ये जल्डी से चल्दी हार जाए तो जल्दी से कमेंट कर दो डैटपूल फेल डैटपूल फेल चल्दी चल्दी कमेंट कर दो और मेरे लिए गुड़ लग सॉनिक लिखना बिलकुल भी मत बूला और ये सॉनिक के बच्चे ने तो सारे के सारे फैंस क्रॉस कर लिए फुटबाल्स क्रॉस कर ली अरे ये तो बहुत ही जादा तेज जा रहा है मैं ये जीतने वाला हूँ सॉनिक तू देख ले ना मैं ये जीत के रहूँगा औरे ये क्या हो गया डेड़ पूल तो बहुत ही जादा पास पहुचा पर इतना पास नहीं कि वो मुझे टच कर पाए देख देख दे सॉनिक क्या करेगा तो काई सर अभी हम गाड़ी में बैठ चुके हैं और हम तयार हैं इस पूरे के पूरे चैलेंज को जीतने के लिए डेड़ पूल बहुत ही जादा पास पोचा पर हम पास नहीं पहुचेंगे सीधा आरन मैन को टच करेंगे चलो फड़ाफर्ट से अपनी गाड़ी को यहां सर लेकर चलते हैं सीधा सीधा जाएंगे और इस जैलेंज को कम्प्लीट करेंगे अभी तक आपने गुट लग सॉनिक नहीं लिखा तो लिखते ना क्योंकि हम चीतने वाले हैं चलो फड़ाफर्ट से चलते हैं अपनी के जीतना है सबसे महले इन सारे के सारे फैन के पीच में से निकलेंगे और क्या ही बढ़िया लेंडिंग करी हैं और फड़ाफर्ट से वापस हमने गाड़ी को डाली और कैसर इसके बास सिर्फ आखरी जम बचा है मेरी गाड़ी बहुत ही ज्यादा क्लोस थी नीचे गिरने से पर अभी हमने बचा लिया है चलो फड़ाफर्ट से चलते इस आखरी चर इस आखरी चंप को करते हैं और यह चैलेंज ची जाते हैं अरे चलती से कुदा और कैसर आप देख सकते हो क्या ही बढ़िया लेंडिंग हमने करिए सीधा फिनिशिंग लाइन में और आइलन मैं ह हम तुझे टेच करने वाले बहुत पड़ी है सॉनिक तुम ने चैलेंज कंप्लीट किया तुम मुझे चुके अपनी बावर्स बढ़ा सकते हो लेट्स गो 321 बूम और कैसर अभी अब देख सकते हो हमारी जंप हो चुकी है और भी जादा खतरनाक हम कितनी बड़ी बड़ी चुम कर पारे हैं और हमें खतरनाक से सॉनिक भी बन गए पर कैसर अभी में जाके अपनी फैमिली को नहीं बचाने वाला कि मैं अभी गया और अगर मैं जंप को नहीं कर पाया तो हमारा टाइम वेस्ट हो जाएगा हमारे पास सिरु 30 मिनिट पाकी है अपनी फैमिली को बच मालेते हैं सॉनिक वहमर भी मेरे बच्चे कहा हो तुम हम ढूपने वाले हैं और मैं եमारी मम्मी हमें बचा लो सानी सोनिक तो काईजर आखरी बार आप अपड़ेड़ हूने के लिए अपनी जंप को मैक्सीमाइज लेवल तक पहुचाने के लिए हम आग चुके मेरे घर पर यहाँ पे हमें कोई Iron Man तो नहीं मिलने वाला बना हमें Magic Board ज़रूर मिलने वाला है और इस Magic Board पर हम कुछ एक ऐसा खतरनाक सौनिक बनाएंगे जो कि बहुत ही जादा खतरनाक हो और इसकी जंपिंग की पावर उससे भी खतरनाक हो तो चलो फड़ाफट से बनाते हैं अपने Magic Board पर बिना किसी डाइम वेस्ट करें तो गाइस अभी हमने Magic Board पर आचुके हैं और यह आखरी अपग्रेड हमारा होने वाला क्योंकि हम इतना जादा खतरनाक सौनिक बनाएंगे कि वो सबसे जादा खतरनाक होगा सबसे पहले उसके फेज से शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले बनाएंगे हम सौनिक का कान उसके बाद उसके बड़े बड़े बाल और ये बाल होने वाले हैं बहुत ही जादा खतरनाग अब इसके मुझ को कर देते हैं यहाँ पर कंप्लीट तो यहाँ पर हमने सॉनिक का फेस तो बना दिया अब इसकी बागे की बॉड़ी बना दे तो उसके लिए हमें चाहिए हैं बड़े बड़े शोल्डर उसके तार बड बड़े बाई शेफ डोले शोले इनको फड़ाफट से बनाते हैं बहुत ही जादा खतरनाग और यहाँ पर इसका एक हाथ हो गया कंप्लीट इस साइड भी डोले शोले बना देंगे और इसकी अंगुलिया दे देंगे तो काईजर एक हाथ तो बन गया अब बारी दूसरे ह के बाणी बनाते हैं यहां परिसकी से बनाएंगे और इसको एक बड़ी असा जड़ा पिरां तना धयाम पिराएंगे यहां पर जबीघ के ऐसा डिजाइंऄ रिचे हो भी श्रविर तो बन गई हो बांकी खतर खत्त्क यहांसे ऑल्कुलिया देंगे हैं और यहां पर बीड चुके अब इसका मूँ बनाते तो मूँ स्वे वैसे तो आखे होती है पर यह जादा खतरनाग सौनिक है तो हम इसको चश्मा पिनाने वाले ताकि यह लगे एकदम कूल ताकि एकदम लिए कूल डूड वाला सौनिक फुड़ा उपट से इसको यहाँ पर पिना देते हैं चश्मा लेट्सको यहाँ पर इसका एक चश्मा हो गया और यहां पर हो गया इसका यह दूसरा दूसरी आखे और यह डन तो कैसरा हमारा चश्मा यहाँ पर डन हो चुका है और हम यहां पर बनाएंगे इसकी छोटी सी नाग और बड़ा समूर तो काईजर आप देख से तो सब का सब ड़न हो चुका है फड़ा पड़ से इसके अंदर कलर गरते हैं सौनिक हमारा होता है ब्लू कलर का तो लग बाक सारी की सारी चीजे ब्लू होने वाली है और इसके मू हमारे सौनिक के 2 नहीं, 4 नहीं, 6 नहीं, 8 एब्स तो यहां पर एब्स बन गए 36 के 56 इंच की है और इसकी चट्डे में फटाफट से कर देते हैं कलर पर पल कलर का और हमारा सौनिक बहुत ही जादा खतरनाक हो चुका है तो कैजर सौनिक तो हमारा बन गया पर हमें जो में च 1000 और हमारी ड्रॉइंग के हाँ पर हो चुकी है कम्प्लीट फड़ाबर से इसको रियल लाइफ में लाते हैं और देखते हैं क्या यह सौनिक फैमली को बचा पाएगा और यह पेंटिंग बनाई हैं दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने तो काई से हमें आप देख सकतू ह हमारी ड्रॉइंग के हाँ पर कम्प्लीट हो चुकी है और मैं कितना जादा बड़ा और खतरनाक हो चुका हूँ चलो अब जम्प करते हैं यह तो बहुत ही खतरनाक है इससे बड़ा तो क्या ही जम्प हो सकता है मैंने अपने घड से पूरा मेज बैंक तक जम्पार दिया व फड़ामट से अपनी फैमिली को बचाते हैं उससे पहले कि वह पानी में डूप जाए बच्चो मझे नहीं लगता सौनिक हमें बचा पाएगा हमें धरी मरना पड़ेगा पानी सर तक बहुच गया है सौनिक हमें नहीं बचा पाया या मैं आ गया चल्दी से बचाते हैं और हम आगे सीधा बहार आखिरकार हमारा काम हो गया चलो अरे सौनिक तुमने हमको बचा लिया बहुत बढ़िया सौनिक हमने सोचा था तुम हमें नहीं बचा पाओगे अरे ऐसे कैसे मैंने अपने दोस्त पापा मेरी बीवी और मम्मी चारों को बचा लिया है पानी से चा बहुत ही कतरनाक है तो कैसर आशिवर से भी इतना ही अगर आपको एड्रेस बिजवा दूंगा तो कैसे लगी वीडियो फुरा उपट से कमेंट करके बता दू हमने अपनी पूरी फैमिली को बचा लिया और साथी में मेरी शादी में फिक्स हो चुकी है अगर आप मेरी शाद आपको एड्रेस बिजवा दूगा तो कैसे इंस्ट्राम और डिस्कॉर डिस्ट्रिस्टिन में वापशे के जोन फोलो करें ना और मिलेंगे आप से किली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई